हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Restaurant Style Paneer Korma की रेसिपी। तो जल्दी से इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम लोग इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। तो पनीर कोरमा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर लिया, इसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। यहाँ पर पैन में तेल गर्म हो गया है तो पनीर को सबसे पहले हम लोग स्टर फ्राई फ्राई करेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम लोग स्टर फ्राई करेंगे। एक तरफ से ये फ्राई हो चुका है, इसे हम लोग धीरे धीरे पलट देंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई करना है। ये दो, दोनों तरफ से ऑलमोस्ट ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम लोग इसे प्लेट में निकाल देंगे। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है। मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने अच्छे से पतला पतला फाइनली लंबा लंबा कट कर लिया है और इसे हमें फ्राई करना है। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, उसे अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इस प्याज को फ्राई करना है। प्याज को फ्राई करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो हम लोग इसे आराम से पेशेंस के साथ इसे फ्राई करेंगे। प्याज धीरे धीरे फ्राई हो रहा है। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक हम लोग टमाटर की प्योरी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिया, इसे रफली चॉप करके हम लोग ग्राइंडर में डालकर इसका एक प्योरी तैयार कर लेंगे। इधर हमारा प्याज भी अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे हम लोग टिश्यू पेपर में एक प्लेट में निकाल देंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। इधर हमारा टमाटर का प्योरी भी रेडी हो चुका है। प्याज जैसे ही ठंडा होता है तो इसे हम लोग जार में डाल देंगे फ्राई किए हुए प्याज को, और उसमें चार टेबल स्पून हम लोग दही डालेंगे। हमें इसका पेस्ट तैयार करना है और आठ से दस हमें काजू डालना है। साथ में ही इसे हमें अच्छे से फाइनली पेस्ट तैयार करना है। तो हमारा ये स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम लोग कोरमा बनाने की तैयारी करते हैं। तो कोरमा बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे एक तेज़पत्ता है, एक दालचीनी है, हाफ टेबल स्पून शाही जीरा है, एक स्टार है, दो बड़ी इलायची है, दो छोटी इलायची है और चार से पाँच लौंग है और एक छोटा सा टुकड़ा जावित्री का है। तो सभी को हम लोग गर्म तेल में डाल देंगे एक साथ। थोड़ा सा ये जब हल्का सा गर्म हो जाए तब हम लोग इसमें एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे एक से दो मिनट थोड़ा सा हम लोग भूनेंगे। फिर हम लोग इसमें फ्रेश टमाटर की प्यूरी हम लोग डाल देंगे और इसे अच्छे से हम लोग भूनेंगे। इसे हम लोग मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। इस टाइम पर गैस का फ्लेम मीडियम होना चाहिए। अब हम लोग ढक्कन लगा देंगे और एक से दो मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। फिर हम लोग ढक्कन खोलेंगे। तो इसमें एक टेबल स्पून, छोटे टेबल स्पून से हम लोग इसमें नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम लोग दही, प्याज और काजू का जिस जो पेस्ट हमने तैयार करके रखा है वो डाल देंगे और मसालों में अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से हमें भूनना है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें भूनना है। जार में मैं थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डालूँगी।
क्योंकि ये थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा है। इसमें हम लोग थोड़ा सा पानी डालकर जार में हमने इसमें डाल दिया है, थोड़ा सा डाला है। अब इसे हमें अच्छे से इन मसालों को अच्छे से हमें मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। अब हम लोग इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून मिर्ची पाउडर, लाल मिर्च पाउडर है, और हाफ़ टेबल स्पून जीरा पाउडर। सभी सूखे मसालों को इसमें अच्छे से हमने डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी मसालों को हमें अच्छे से भूनना है। अब हम लोग कढ़ाई में ढक्कन लगा देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक से दो मिनट के बाद हम लोग ढक्कन खोलेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मसालों को हमें, इस मसालों को हमें अच्छे से भूनना है। मसालों को ज़्यादातर ढक्कन लगा कर ही भूनना चाहिए, इससे मसालों में टेस्ट बरकरार रहता है। हम लोग ढक्कन लगा कर इसे भूनेंगे। फिर एक से दो मिनट के बाद हम लोग ढक्कन खोलेंगे और इसे अच्छे से हम लोग भूनेंगे। मसाला हमारा ऑलमोस्ट भून चुका है। अब हम लोग इसमें एक टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम लोग कसूरी मेथी डाल देंगे और इसे अच्छे से मसालों में मिक्स करते हुए इसे हमें भूनना है। मसाले ऑलमोस्ट हमारे कुक हो चुके हैं, साइड से ये तेल छोड़ने लगा है। मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हम लोग इसमें फ्राई किए हुए पनीर को डाल देंगे और मसालों में अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है पनीर को मसालों में। इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम लोग इसमें ढक्कन लगा देंगे ताकि मसाले और पनीर एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे एक मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। एक मिनट के बाद ढक्कन खोलेंगे और इस तरीके से हमारा पनीर मसालों में अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये साइड से तेल छोड़ने लगा है, सभी मसाले अच्छे से भून चुका है। अब हम लोग इसमें एक कप पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमने एक कप ही पानी डाला है। अब इसे हम लोग ढक कर चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पर। ये अपने आप गाढ़ा हो जाता है। चार से पाँच मिनट के बाद हमारा पनीर कोरमा इस तरीके से दिखेगा। लास्ट में हम लोग इसमें कटे हुए हरी मिर्ची डाल देंगे। ये ऊपर से हमें हमें डालना है। इसे हमने लास्ट में डाला ताकि ये कुक ना हो। एक मिनट के लिए ढक्कन बंद करके रख देंगे। इस तरीके से हमारा पनीर कोरमा तैयार हो चुका है। अब हम लोग गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम लोग इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। ये लास्ट में हमने जो हरी मिर्ची डाला था, ये देखने में बहुत ही यमी लगता है। इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए हम लोग इसे लास्ट में डालते हैं। इस तरीके से हमारा पनीर कोरमा रेसिपी तैयार है। आप इसे सिंपली राइस, नान, पराठा किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हो। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.